So hey friends, welcome back to Priya D Kumar channel. How are you all? I hope you are doing well. तो आज का कुछ ऐसा ब्लॉग है, ब्लॉग इससे नहीं कहेंगे, एक्चुअली इसे कह सकते हैं हम ट्यूटोरियल। तो आज वैलेंट क्योंकि वैलेंटाइन वीक चल रहा है तो मैंने सोचा क्यों ना वैलेंटाइन डे पे कुछ Makeup tutorial बनाया जाए और इसीलिए मैं अभी यहाँ पे हूँ। तो सिंपल इजी सा बेसिक सा makeup करेंगे, जो कि जो गर्ल्स हैं तो वो बिल्कुल जो लाइट makeup पसंद करती हैं, नेचुरल makeup पसंद करती हैं, फेस पे ग्लो रहे, तो उस टाइप का makeup कुछ करेंगे आज हम लोग। तो कंसीलर, तो एक बीबी क्रीम एंड नेक्स्ट है ये कंसीलर जो कि मैबलिन का है, तो ये दो हम यूज़ करेंगे आज।
तो यहाँ पे मैंने फेस को ओनली मॉइस्चराइज़ किया है, कोई भी प्राइमर यूज़ नहीं किया है।
तो,
तो फ्रेंड जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे हम सिर्फ दो चीज़ अप्लाई करेंगे, एक कंसीलर एक बीबी क्रीम। तो यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे बीबी क्रीम पूरे फेस पे फिंगर टिप्स की हेल्प से। यहाँ पे कोई ब्यूटी ब्लेंडर या ब्रश की ज़रूरत नहीं है हमें। और यहाँ पे मैंने म्यूट कर रखा है क्योंकि मुझे वीडियो फास्ट बनाना था, क्योंकि ये वीडियो लंबी हो जाती। और इसे देख रहे हैं आप कि मैं अच्छी तरह से इसे स्प्रेड कर रही हूँ ऑल ओवर फेस में। और यहाँ पे मैं नेक पे भी अप्लाई कर रही हूँ कि ताकि नेक जो है आपके थोड़े अलग से ना दिखे। आप जब भी फेस पे कोई भी फाउंडेशन या कुछ भी अप्लाई करें तो साथ में नेक पे भी ज़रूर अप्लाई करें। और यहाँ पे मैं सब जगह अप्लाई कर रही हूँ, आईज़ पे भी एंड ईयर पे भी अप्लाई करना है इसे।
तो गाइस यहाँ पे
मैं बीबी क्रीम यूज़ कर रही हूँ जिससे कि हमारे makeup है बिल्कुल नेचुरल दिखे, डे makeup दिखे, क्योंकि ये वैलेंटाइन स्पेशल makeup है तो इसे बिल्कुल नेचुरल दिखाना है मुझे। तो जैसा कि मैंने बताया कि मैं यहाँ पे मैबलिन के कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और कंसीलर मैं बाद में यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे अंडर आई में और जहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है जहाँ पे शेडो गिरते हैं वहाँ पे मुझे कंसीलर मुझे यूज़ करना और जहाँ पे रेड रेड से जैसे मुझे नोज़ के अराउंड जो एरिया है वहाँ पे मुझे कंसीलर यूज़ करना होता है, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। अदरवाइज़ अगर आपके स्पॉट्स हैं तो आप चाहें तो कोई भी फाउंडेशन या आप जो बीबी क्रीम भी यूज़ कर रहे हैं तो उसके पहले आप कंसीलर यूज़ कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे अंडर आई में यूज़ कर रही हूँ और थोड़े बहुत जहाँ पे मुझे लग रहा है कि थोड़े से डार्क दिख रहे हैं वहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ताकि इवन टोन नज़र आए। और ये देखिए बेस makeup हमारा रेडी हो गया है, बिल्कुल नेचुरल सा दिख रहा है। तो यहाँ पे हमें बेस को सेट करने के लिए कॉम्पैक्ट लेने होंगे और यहाँ पे मैंने लिया है लॉरियल के हाई कवरेज कॉम्पैक्ट। तो आपको प्रोडक्ट बिल्कुल कम यूज़ करना है ताकि जो बेस है वो हेवी ना लगे।
तो यहाँ पे मैंने लिया और इसे अच्छे से टैप कर दिया। अब इसे बस कुछ नहीं करना है, सेट करना है बिल्कुल।
लाइट लाइट सा लगना चाहिए, बिल्कुल हेवी ना लगे। जहाँ जहाँ से आपको लगता है कि आपको स्वेटिंग होने की संभावना है, तो क्योंकि मैं बिल्कुल इजी वे में बता रही हूँ, मेरे पास एक पैलेट है रेवोल्यूशन का, कोई भी पैलेट आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मेरे पास इतने सारे कलर हैं, इसमें से जो आपके आईब्रो पे फिट कर लग रहे हैं वो एक वो कोई कलर ले लो।
मैं इससे कर रही हूँ, ठीक है?
तो यहाँ पे मैं आईब्रो फिल करूँगी आई शेडो की हेल्प से और यहाँ पे मैंने कोई भी ऐसा प्रोडक्ट नहीं लिया है जिससे कि आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो कि आपको यूज़ करने में, तो इसलिए मैंने बिल्कुल सब कुछ बेसिक सा लिया है।
क्योंकि ब्रश मंगाना भूल गई। फिर पहुँच जाए, लेकर आए, ठीक है? अब इसे आईब्रो फिल करेंगे तो मैं इसे देख के कर रही हूँ।
और यहाँ पे आप देखेंगे कि अ, मतलब आईब्रो फिल करने के बाद डिफरेंसेस और ये देख रहे हैं आप।
देखो, दोनों में कितने डिफरेंस आ गया ना।
एंड यहाँ पे जो मैं ब्लशर यूज़ कर रही हूँ ये कलर बार के हैं, आप किसी भी ब्रांड के यूज़ कर सकते हैं। और इससे पहले मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं यहाँ पे क्रीम ब्लश यूज़ करूँगी रेवोल्यूशन के, और ये मैंने नायका से ऑर्डर किया है, उसमें बहुत सारे शेड्स आते हैं, मुझे शेड नंबर याद नहीं है। तो मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ कि ब्लश कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एप्पल ऑफ the चीक पे यूज़ नहीं करूँगी, चिक बोन पे यूज़ करूँगी ताकि जो चिक है वो लिफ्ट दिखे थोड़े से। अब इसे आप स्प्रेड कर सकते हैं और इससे आपके जो फेस है वो नेचुरल दिखेंगे। अगर आप direct apple of the cheek पे अप्लाई करते हैं तो उससे क्या होता है कि आपके फेस चबी दिखते हैं। और अभी हम यहाँ पे नोज़ पे भी अप्लाई करेंगे एंड अब सेम ब्लश को हम आईज़ पे भी अप्लाई करेंगे और ये भी मैं इसलिए अप्लाई करूँगी जिससे कि ये नेचुरल, जैसे कि मैंने बताया कि हम नेचुरल मेकअप कर रहे हैं बिल्कुल।
तो आप क्या करना है, इससे ये कलर बार का जो मैंने यूज़ किया इसको अच्छे से टैप करके तो बिल्कुल लाइट सा लिफ्ट कर लेना है बस। ओके।
तो यहाँ पे कॉन्टूर करने के लिए भी मैंने सेम पैलेट से ब्राउन, लाइट ब्राउन शेड मैंने लिया है और उससे मैंने कॉन्टूर किया है, क्योंकि मैंने कुछ भी ऐसा नहीं यूज़ किया है जिससे कि फिर मैंने, मैं बता रही हूँ आपको कि आपको ऐसा लगे कि मुझे और भी कुछ अलग से परचेज़ करने होंगे। और यहाँ से मैंने फिर अपने जॉ लाइन को भी कॉन्टूर किया, जैसा कि आप देख रहे हैं बिल्कुल लाइट लाइट सा करना है सब कुछ क्योंकि नेचुरल दिखे। और अब मैं यहाँ पे आईलाइनर लगाऊंगी और आईलाइनर मैंने लिया है कलर बार का मैट आईलाइनर और यहाँ पे मैं कार्ड के हेल्प से लगाऊंगी क्योंकि बहुत लोगों को एंड मुझे भी प्रॉब्लम होती है विंग आईलाइनर लगाने में। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले गाइडलाइन ड्रॉ करूँगी एंड then उसे फिल कर दूँगी हाफ एरिया तक, जिससे कि आ, आपके जो आईज़ हैं वो थोड़े बड़े-बड़े से दिखें। एंड अगर आप चाहते हैं कि फुल कवर करना तो आप कर सकते हैं। और ये मैंने बताया हुडेड आईज़ के लिए भी बहुत अच्छी तरह से वर्क करते हैं उस उनके।
तो अभी आप देख सकते हैं दोनों आईज़ में डिफरेंसेस एंड then हम सेम पैलेट लेंगे और उस पैलेट से हम डार्क शेड लेंगे और उस डार्क शेड को जहाँ पे हम लोगों ने आईलाइनर लगाई है, आईलाइनर के आउटर कॉर्नर पे हम उस कलर को अप्लाई करेंगे ताकि जो आईज़ है वो और भी अच्छे दिखें। और अभी आप देख रहे हैं मैं लगा रही हूँ जहाँ
ये मैंने कर लिया। अब इसे क्या करेंगे, यहाँ फिंगर, अपने फिंगर टिप से थोड़ा लाइट ब्राउन जो आपके स्किन टोन पे जा रहा है, और उसे क्या करेंगे, थोड़ा ऊपर इसके यहाँ पे फिंगर टिप से।
तो अभी तो मैंने बताया लाइट ब्राउन कैसे यूज़ करना है एंड then अब हम black and dark brown use करेंगे जिनको थोड़ा स्मोकी लुक चाहिए। और तो वहाँ तो यहाँ पे हम लोग आउटर कॉर्नर पे ही सिर्फ यूज़ करेंगे, पूरे ऑल ओवर एरिया में स्प्रेड नहीं करना है हमें आइज़ के। और अभी आप देख सकते हैं कि लुक बिल्कुल चेंज लग रहा है और आप चाहें तो इसे नाइट में भी इस तरीके के मेकअप कर सकते हैं। और अब हम यहाँ पे करेंगे, सबसे पहले लाइट कलर लेंगे एंड उसे अप्लाई करेंगे एंड देन डार्क ब्राउन लेंगे और उसे भी इसी तरीके से सेम अप्लाई करना है। एंड अब हम लोग लाइटर शेड लेंगे और उसे नोज़ काउंटोर करेंगे आ, बिल्कुल नेचुरली। तो अब हम लिप लिपस्टिक वियर करेंगे और उसके लिए हम लिप लाइनर सबसे पहले यूज़ करेंगे। और लिप लाइनर यूज़ करने का तरीका मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ कि आप जब भी लाइनर यूज़ करें तो आपके जो आउटलाइन है उसके ऊपर से इसे ड्रॉ करें, ना कि अंदर से। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ। और अभी आप देख सकते हैं चेंजेस। और लिप लाइनर जब भी लगाएं तो सिर्फ लाइन पे नहीं, उसे थोड़ा स्प्रेड भी करें आ, अंदर की तरफ ताकि वो थोड़े मर्ज लगे, नहीं अदरवाइज़ वो सिर्फ लाइंस दिखेंगे जो कि अच्छे नहीं लगेंगे। और यहाँ पे मैं मैबलिन के सुपर स्टे इंक यूज़ कर रही हूँ सिक्स फिफ्टीन और ये न्यूड शेड है। और इसे अप्लाई करने के बाद आप देख रहे हैं बिल्कुल चेंज लग रहे हैं, पूरा ऑल ओवर लुक चेंज हो चुका है। और अभी मैं दिखाती हूँ आपको। तो अभी मैं यहाँ पे फेसेस कनाडा का हाइलाइटर यूज़ करूँगी और आप चाहें तो आई शेडो पैलेट के जो भी सिमर शेड हैं उसे यूज़ कर सकते हैं एज अ हाइलाइटर। तो यहाँ पे मैंने नोज़ टिप पे यूज़ किया, आईब्रो पे एंड then eye shadow की तरह भी यूज़ किया। और उसके बाद हम इसे यूज़ करेंगे चिक बोन पे और उसे स्प्रेड कर देंगे ताकि ये नेचुरल दिखे। तो जिस तरीके से मैं बता रही हूँ, अगर आप उस तरीके से कोई भी प्रोडक्ट अगर आप यूज़ करते हैं तो आपके फेस बिल्कुल नेचुरल दिखेंगे और नेचुरली ग्लो करेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैं एक चीज़ भूल गई, मस्कारा यूज़ करना। आप मस्कारा ज़रूर लगाएं, उससे आपके आईज़ और भी बहुत बहुत ही अच्छे दिखेंगे। और यहाँ पे मैं अपने हेयर स्ट्रेट कर रही हूँ।
तब तक के लिए till then take care, bye bye, see you soon with the new blog, interesting blog. और आप चाहें तो मैं इस तरीके के ट्यूटोरियल लाती रहूँगी और आप बताएं कि आगे मैं किस तरीके के टॉपिक लाऊं, आपके साथ Share करूं। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो please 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 do like, share and comment and subscribe to my YouTube channel which is Priya D Kumar. Okay, bye bye, happy Valentines.